तो इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर हीरा मीना जी है जैसे हिंदू मुस्लिम सीखिसाई जेहन बौध सबके पास अपना जंगन्ना कोलम है लेकिन हमारे पास कोई जंगन्ना कोलम नहीं है आप लोगों ने अभी तक फॉर्म बढ़ने के साथ आपके पूरी आइडेंटी उसमें ली जाती है उसके साथ आपका रिलीजन कुछा जाता है तो आपने कभी आदिवासी कोलम देखा उसमें नहीं देखा ना तो यही सबसे बड़ी पार्शलिटी हम आदिवासी के साथ यह कि इस देश के मूल मालिक मूल मालिकों के वंशेज होते हुए भी हमारी आइडेंटी को वैसे इस्तापित कर रहा था जो सब धर्मों से बिल्कुल अलग तो आदिवासी जो जल जंगर जमीन प्रकर्टी के साथ अपने जीवन को जीता है और वास्त्रिक सी जो में विस्वास करता है वो काल्पनिक दुनिया से दूर होता है और मानिवे संबंदों में विस्वा सामुइता, सह निर्वड़ता, सह इर्वेता और सब को साथ लेने की परंपरा के साथ जीता है इसलिए वो अपने पुर्खा परंपराओं के साथ अपनी संस्क्रति के साथ और अपनी भाशा के साथ जीना चाता है और अपनी पैच्छान के साथ रहना चाता है जो किसी धरम पर आधारिक नहीं है, वही काम तो ही जी कर रहे हैं, बोल रहे हैं। कि हिंदु रास्टे बनेंगे सब्दीचे हैँ सामान कर लाएंगे। तो सोच ये हिंदू राष्ट कैसे बनेगा? क्या किसी एक कोम कोई राष्ट बन सकता है? नेपाल बना है हिंदू राष्ट क्योंकि वहां हिंदू आबादी बहुत ज़्यादा है. आपको पता होना चाहिए हिंदू और मुस्लिम के बाद तीसरी बड़ी आबादी हम आदिव तो यह आदिवासी राष्ट था है और आदिवासी राष्ट रहेगा. मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि हम आदिवासी को मुस्लिमानों में बाठ रखा, इसाहियों में बाठ रखा, हिंदूों में बाठ रखा और आदिवासी की आबादी अलग है. उस आबादी के हिसाब स तो सोचिए जब इसाइधर्म के आदिवासी या मुस्लिम दर्म के आदिवासी एक जुट हो जाएंगे तो पहली आबादी होगी आदिवासी उन्हाइब करो पहले आज जल्दी करो मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हैं वीडियो देख तो लिगे सब्सक्राइब नहीं झाल